बच्चों, जब कभी हम छोटे-छोटे बच्चों को देखते हैं तो हमारे मन में ये आता है कि कभी हम भी इतने छोटे होते थे। जब आप बीज को किसी मिट्टी में लगा रहे होते हैं, कुछ दिन पानी देने के बाद वो धीरे-धीरे क्या होते जाते हैं, बड़े होते जाते हैं, बीज से एक पौधा बनता है। जब हम ऐसा देखते हैं तब ये कहीं ना कहीं प्रश्न उठता है कि ऐसा क्या होता है कि समय के साथ-साथ हम इतने परिवर्तित हो जाते हैं, हमारा आकार और स्वरूप थोड़ा-सा बदल जाता है। तो हमने ध्यान दिया कि जितने जीवित जीव होते हैं, पेड़ पौधे या जीव जंतु, उनमें लगातार वृद्धि होते रहती है। अब ये वृद्धि क्यों है? क्योंकि ये सभी कोशिकाओं के बने होते हैं। कोशिकाएं जिन्हें हम जीवन का आधार मानते हैं, जितने भी जीव होंगे उन सभी में कोशिकाएं होती ही हैं। ये कोशिकाएं छोटे-छोटे अणुओं से मिलकर बनी होती हैं और यही अणु आपस में जुड़ते जाते हैं और जटिल अणु का निर्माण करते हैं। ये जटिल अणु ही किसी भी जीवधारी के विकास के लिए जरूरी होता है। यही जब हम बड़े होते जाते हैं तो हमको शक्ति देते हैं बढ़ने के लिए। अगर कभी हम बीमार पड़ जाते हैं तो अलग-अलग बीमारी से लड़ने की भी हमें शक्ति देते हैं। कभी-कभी जब हमें चोट लग जाती है, घाव हो जाते हैं, तो यही अणु जो है वो क्या करते हैं, घाव को भरते हैं। तो ये सभी जीवित जीवों के लिए आवश्यक है और लाइफ के हर एक स्टेप में, हर एक काम के लिए वृद्धि है, शरीर की मरम्मत है और संतान उत्पत्ति के लिए भी ये क्या होते हैं, बहुत आवश्यक होते हैं। इसलिए इन्हें हम जैव अणु कहेंगे। तो जैव अणु सभी जीवित में पाए जाते हैं, काफी जटिल होते हैं। वृद्धि, विकास और शरीर की टूट-फूट में मरम्मत करने के लिए, अलग-अलग बीमारी से बचने के लिए और एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक गुणों को लेकर जाने के लिए आवश्यक होते हैं।
ये जैव अणु किन किन रूपों में हमारे शरीर में है? तो इन्हें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन्स जो जैव अणु कोशिका के केंद्र में पाए जाते हैं उसे हम न्यूक्लिक अम्ल कहते हैं। और न्यूक्लिक अम्ल में ही डीएनए है, जिनकी बात हम कर रहे थे। यही क्या करते हैं, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक गुणों को लेकर जाते हैं। तो चलिए बच्चों, इनके बारे में और ज़्यादा जानकारी लें, इनकी आणविक संरचना के बारे में जानें कि किस प्रकार इनमें बंध बनता है, किस प्रकार की इनकी संरचना होती है। इन सभी चीज़ों को हम जानते हैं और अपने ज्ञान को थोड़ा और बढ़ाते हैं। आज हम जैव अणुओं के बारे में अपनी समझ को और बढ़ाएंगे। आणविक द्रव्यमान के आधार पर जैव अणुओं को हम दो भागों में बांटते हैं। माइक्रोमोलिक्यूल मतलब इनका आणविक द्रव्यमान 1000 से कम होता है। इनमें आते हैं प्रोटीन, शुगर और दूसरे हैं माइक्रोमोलिक्यूल जिनका आणविक द्रव्यमान 1000 से ज़्यादा होता है। इसमें आते हैं आपके न्यूक्लिक एसिड और पॉलीसैकेराइड्स। तो ये कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं हमारे जीवन के लिए बहुत आवश्यक होते हैं। खास बात, कार्बोहाइड्रेट आए कहाँ से? जैसे बच्चों आप जानते हैं प्रकाश संश्लेषण होता है। प्रकाश संश्लेषण के द्वारा पौधे इनका निर्माण करते हैं। कार्बोहाइड्रेट मुख्य रूप से कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से बने हुए होते हैं। शुरू में इनका नामकरण ग्रीक शब्द से किया गया था। अब आगे आते आते इनके नामकरण में बहुत परिवर्तन आए। और ख़ास बात, ये जो कार्बोहाइड्रेट हैं ये सभी जैव अणुओं में अधिक मात्रा में पाए जाते हैं और इन जैव अणुओं को हम फिर से विभाजित करते हैं। रासायनिक दृष्टि से ये ऑप्टिकली एक्टिव पॉलीहाइड्रोक्साइड एल्डिहाइड और कीटोन होते हैं। कार्बोहाइड्रेट को कार्बन के हाइड्रेट भी कहते हैं। इनका सामान्य सूत्र होता है C X H two O Y. आइए ग्लूकोज में समझें इसे। ग्लूकोज का सूत्र है C six H twelve O six. इस सूत्र के अनुरूप ग्लूकोज कार्बन के हाइड्रेट हैं, परंतु खास बात, सभी यौगिक जो इस सूत्र के अनुरूप आ रहे हैं वह कार्बोहाइड्रेट नहीं होते। आप समझिए, हम लें acetic acid C S three C O O H.
एसिटिक एसिड इस सूत्र के अनुरूप है, परंतु कार्बोहाइड्रेट नहीं है। और खास बात, रेमिनोज, जिसका सूत्र होता है C six H twelve O five, इस सूत्र के अनुरूप नहीं है, फिर भी ये कार्बोहाइड्रेट है। इसका मतलब रेमिनोज, इनका सूत्र होता है C six H twelve O five. Rhamnose इस सूत्र के अनुरूप नहीं है, फिर भी ये कार्बोहाइड्रेट है। अर्थात यह फॉर्मूला अब अप्लाई नहीं होता। तो ये फॉर्मूला जब अप्लाई नहीं हुआ तो हम अब कैसे समझ पाए कि कार्बोहाइड्रेट क्या है? तो बच्चों, हमने समझा कि यह जो सूत्र था ये फेल हो गया। सूत्र के फेल होने के बाद वैज्ञानिकों ने रासायनिक गुणधर्मों के आधार पर कार्बोहाइड्रेट को फिर परिभाषित किया। इनका कहना था कि ऑप्टिकली एक्टिव पॉलीहाइड्रोक्साइड एल्डिहाइड और कीटोन, इन्हें हम कार्बोहाइड्रेट कह सकते हैं, या फिर ऐसे यौगिक जो जल अपघटित होकर इस प्रकार की यूनिट देते हैं उन्हें भी हम कार्बोहाइड्रेट कहते हैं। कार्बोहाइड्रेट का वर्गीकरण। बच्चों, कार्बोहाइड्रेट का वर्गीकरण अलग-अलग आधारों पर किया गया। पहला आधार लिया गया सैकेराइड्स के रूप में। खास बात, सैकेराइड्स क्या है? ग्रीक शब्द सेकेरॉन, जिसका अर्थ होता है शुगर। जब हम पॉलीहाइड्रोक्साइड एल्डिहाइड या कीटोन का जल अपघटन करते हैं, उनके जल अपघटन से हमें सैकेराइड्स मिलते हैं। इसी को आधार बनाकर इनका वर्गीकरण किया गया। पहला प्रकार है मोनोसैकेराइड्स। मोनोसैकेराइड ऐसे कार्बोहाइड्रेट को कहते हैं जो जल अपघटित होकर एक ही यूनिट सैकेराइड्स के देते हैं। इनके उदाहरण हैं ग्लूकोज और फ्रक्टोज। इसी प्रकार ओलिगोसैकेराइड्स। ओलिगोसैकेराइड्स ऐसे कार्बोहाइड्रेट को कहते हैं जिनमें 2 से 10 तक की मोनोसैकेराइड यूनिट होती हैं। इनका जल अपघटन करने पर हमें कार्बोहाइड्रेट के अलग-अलग यूनिट मिलती हैं। यदि आपको जल अपघटन करने पर सैकेराइड्स की 2 यूनिट मिलेगी तो हम इसे कहेंगे डाइसैकेराइड्स। यदि जल अपघटन करने पे 5 यूनिट मिल रही है तो हम इसे क्या कहेंगे?
इन्हें हम पेंटासेकेराइड्स कहेंगे। तो सेकेराइड के आधार पर हमने इसे फिर से बांटा। ओलिगोसैकेराइड्स में दो से दस तक की सेकेराइड यूनिट होती हैं। इनके उदाहरण सुक्रोज और माल्टोज हैं। पॉलीसेकेराइड्स ऐसे कार्बोहाइड्रेट जिनका जल अपघटन करने से बहुत अधिक संख्या में मोनोसेकेराइड की यूनिट मिलती है, उन्हें हम पॉलीसेकेराइड्स कहते हैं। इनके उदाहरण हैं स्टार्च, सेल्यूलोज जो कि लकड़ी में पाया जाता है, इसी प्रकार ग्लाइकोजन जीव जंतु में पाया जाता है, गोंद जो कि विभिन्न वृक्षों से मिलता है, ये सभी पॉलीसेकेराइड के उदाहरण हैं। ये स्वाद में मीठे होते हैं। आइए कार्बोहाइड्रेट के वर्गीकरण में आगे चलें। वर्गीकरण का दूसरा आधार जो है वह इनकी अपचयन क्षमता पे है। मंद ऑक्सीकारक जैसे टॉलेंट रिएजेंट है, फेलिंग रिएजेंट है, इनका अपचयन किस प्रकार ये कार्बोहाइड्रेट करते हैं उसके आधार पर इन्हें फिर से बांटा गया है। रिड्यूसिंग और नॉन रिड्यूसिंग कार्बोहाइड्रेट। ऐसे कार्बोहाइड्रेट जो इन मंद ऑक्सीकारकों का अपचयन कर देते हैं उन्हें हम रिड्यूसिंग कार्बोहाइड्रेट कहते हैं। इनका उदाहरण है ग्लूकोज और फ्रक्टोज। रिड्यूसिंग के बाद हम आए नॉन रिड्यूसिंग कार्बोहाइड्रेट पे, जो टॉलेंट अभिकर्मक और फेलिंग अभिकर्मक का अपचयन नहीं कर पाते उन्हें हम नॉन रिड्यूसिंग कार्बोहाइड्रेट की श्रेणी में रखते हैं। इनके उदाहरण हैं सुक्रोज और स्टार्च। कार्बोहाइड्रेट का वर्गीकरण का एक और आधार है शर्करा और अशर्करा कार्बोहाइड्रेट। ऐसे कार्बोहाइड्रेट जो क्रिस्टलीय ठोस होते हैं और जल में विलेय होते हैं इन्हें हम शर्करा कार्बोहाइड्रेट कहते हैं। ऐसे कार्बोहाइड्रेट जो अक्रिस्टलीय ठोस तथा जल में अविलेय होते हैं इन्हें हम अशर्करा कार्बोहाइड्रेट कहते हैं। कार्बोहाइड्रेट के वर्गीकरण के बाद आइए हम इनके स्रोतों के बारे में जानते हैं। देखिए बच्चों, गन्ने का खेत। गन्ने के खेत में हमने जब देखा तो इसमें भी कार्बोहाइड्रेट बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। जो गन्ना है यह सुक्रोज और सेल्यूलोज का अच्छा स्रोत है। इसी प्रकार अंगूर, सेब, खजूर, इनमें भी सुक्रोज और ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट के रूप में पाए जाते हैं।
चावल, गेहूं, मक्का, इनमें स्टार्च पाया जाता है जो कि कार्बोहाइड्रेट का स्रोत है। आप सभी शहद से तो परिचित हैं। शहद अलग-अलग फूलों के परागों से बनाया जाता है। शहद भी कार्बोहाइड्रेट का स्रोत है। दूध, दूध में लैक्टोज कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। अलग-अलग जीवधारी में ग्लूकोज ग्लाइकोजन के रूप में पाया जाता है जो कि लीवर में होता है। मोनोसेक्राइड्स, बच्चों हमने देखा है सभी कार्बोहाइड्रेट की आधारभूत इकाई मोनोसेक्राइड्स हैं। ये और अधिक जल अपघटित नहीं होते। आइए इनके नामकरण की ओर चलें। हमने पहले ही समझ लिया है कि कार्बोहाइड्रेट में या तो एल्डिहाइड ग्रुप उपस्थित होते हैं या फिर कीटोन ग्रुप। यदि एल्डिहाइड ग्रुप उपस्थित हैं तो इन्हें एल्डोज और यदि कीटोन उपस्थित हैं तो इन्हें कीटोज कहते हैं। साथ ही साथ हमें कार्बन की संख्या पे भी ध्यान देना होगा। कार्बन की संख्या में एल्डोज और कीटोन के नाम को जोड़कर हम इनका नामकरण करेंगे। आइए सारणी की मदद से हम नामकरण को समझें। देखिए, सारणी में हमने कार्बन परमाणुओं की संख्या, साधारण पद, एल्डिहाइड और कीटोन को लिया है। तीन कार्बन उपस्थित होने पर हम इसे ट्रायोज कहते हैं। यदि एल्डिहाइड उपस्थित है तो ये एल्डोट्रायोज और यदि कीटोन है तो एल्डो, यदि कीटोन है तो कीटोट्रायोज होगा। इसी प्रकार यदि चार कार्बन उपस्थित है तो ये टेट्रोज है, एल्डिहाइड के साथ एल्डोटेट्रोज, कीटो के साथ कीटोटेट्रोज होगा। पांच कार्बन की उपस्थिति में साधारण नाम पेंटोज, एल्डिहाइड उपस्थित है तो एल्डोपेंटोज, कीटोन समूह उपस्थित है तो कीटोपेंटोज होगा। इसी प्रकार छह कार्बन होने पर हेक्सोज, इनमें अगर एल्डिहाइड क्रियात्मक समूह है तो क्या होगा? एल्डोहेक्सोज, और कीटोन उपस्थित है तो कीटोहेक्सोज।
बच्चों, अब हम सबसे कॉमन मोनोसेकेराइड के बारे में अपनी समझ और बनाते हैं। आपको मालूम ही है सबसे कॉमन मोनोसेकेराइड ग्लूकोज है।
देखिए, हम जितना भी भोजन दिन भर में ग्रहण करते हैं, वो सामान्यतः पचने के बाद ग्लूकोज में बदल जाता है। शरीर अपनी आवश्यकता के अनुसार उस ग्लूकोज का उपयोग कर लेता है और बचा हुआ ग्लूकोज ग्लाइकोजन के रूप में हमारे शरीर में एकत्रित हो जाता है। तो ये मोनोसेक्राइड का सबसे कॉमन फॉर्म है। इसे डेक्सट्रोज भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि यह प्लेन पोलराइज्ड लाइट को, समतल ध्रुवित प्रकाश को दक्षिणवर्ती घूर्णन करता है। ग्लूकोज संयुक्त और स्वतंत्र दोनों ही अवस्था में पाया जाता है। संयुक्त अवस्था में ये स्टार्च और माल्ट के साथ पाया जाता है। जितने भी मीठे फल हम खाते हैं, अंगूर खा रहे हैं, इन सभी में ग्लूकोज स्वतंत्र रूप से पाया जाता है। पके हुए अंगूर में 20% भाग ग्लूकोज का होता है, इसलिए इसे अंगूर शर्करा भी कहते हैं।
चलिए, गन्ना से हम ग्लूकोज कैसे प्राप्त करते हैं ये समझते हैं। गन्ने की जो शक्कर होती है जिसे हम सुक्रोज कहते हैं, जब इसका तनु HCl की उपस्थिति में हम क्या करा रहे हैं, जल अपघटन कराते हैं, जिससे हमको दो अणु मिल रहे हैं, एक है ग्लूकोज का और दूसरा फ्रक्टोज का। ये दोनों बराबर मात्रा में मिलते हैं। अब हमें क्या करना है, इन्हें पृथक करना है। पृथक करने के लिए हम किसी न किसी गुण का सहारा लेते हैं। हम यहाँ विलेयता की बात करते हैं। ग्लूकोज और फ्रक्टोज की C2H5OH यानी एथेनॉल में विलेयता अलग-अलग होती है। फ्रक्टोज जो है ये क्या होता है, इसमें ज़्यादा विलेय होता है, तो हम इस मिश्रण को एथेनॉल में डालते हैं, जिससे फ्रक्टोज जल्दी विलेय हो जाएगा और ग्लूकोज पृथक हो जाता है। आइए दूसरी विधि समझें। दूसरी विधि को हम व्यापारिक विधि भी कहते हैं। इसके लिए हम स्टार्च का उपयोग करते हैं। स्टार्च का H2SO4 की उपस्थिति में जब जल अपघटन कराते हैं तो हमें ग्लूकोज मिलता है। इस प्रकार हम इन दो विधियों से ग्लूकोज का निर्माण कर सकते हैं।
चलिए बच्चों, हमने ग्लूकोज की संरचना देख ली है कि किस प्रकार इसमें कार्बन उपस्थित है, एल्डिहाइड ग्रुप उपस्थित है, OH ग्रुप उपस्थित है। अब इनका आधार क्या था, हमने किस आधार पर इन संरचनाओं को दिया है, तो चलिए समझें संरचनाओं का आधार। तो पहला आधार जो है कि हमें ये बताना है, ये जो छह कार्बन दिख रहे हैं आपको, इसके लिए हम कैसे बता पाए कि छह कार्बन एक के बाद एक उपस्थित है। हम लंबे समय तक ग्लूकोज को जब एच आई हाइड्रोजन आयोडाइड के साथ गर्म करते हैं तो हमें एक गर्म करने पर नॉर्मल हेक्सेन की सीधी श्रृंखला प्राप्त होती है। इससे क्लियर हो गया कि इनमें कार्बन एक सीधी श्रृंखला के रूप में है। अब आइए दूसरी चीज, दूसरा देखिए, पहले कार्बन पर सी डबल बॉन्ड ओ है। हमें ये भी बताना है कि यहाँ सी डबल बॉन्ड ओ यानी कार्बोनिल है। इसके लिए हम दो अभिक्रियाएं कर सकते हैं। पहली अभिक्रिया देखिए, पहले इसे हाइड्रोक्सिल एमीन के साथ अभिक्रिया कराएंगे। जैसे ही आप हाइड्रोक्सिल एमीन के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो सी डबल बॉन्ड ओ में उपस्थित पाई बंध जो है वो क्या होगा, टूट जाता है, जिससे हमें एक नया यौगिक मिलेगा जिसे कहेंगे हम ऑक्सीम। ये ऑक्सीम बता रहा है कि यहाँ पे कार्बोनिल ग्रुप प्रेजेंट है। मैंने बात की थी दो अभिक्रिया की, तो दूसरी अभिक्रिया क्या है चलिए समझें। दूसरी अभिक्रिया के लिए हम ग्लूकोज को HCN के साथ, हाइड्रोजन साइनाइड के साथ गर्म करते हैं। फिर वही अभिक्रिया होगी, कार्बोनिल ग्रुप का जो पाई बंध है वो टूट जाएगा, योगात्मक यौगिक मिलेगा जिसे साइनोहाइड्रिन कहते हैं। चलिए बच्चों, अब हम नेक्स्ट अभिक्रिया में देखते हैं कि इनमें एल्डिहाइड ग्रुप उपस्थित है, उसका आधार क्या है। इसके लिए हम दुर्बल ऑक्सीकारक लेंगे। ब्रोमीन जल, फेलिंग विलियन और टॉलिन अभिकर्मक जो हैं ये क्या होते हैं, दुर्बल ऑक्सीकारक होते हैं। ये ग्लूकोज को ऑक्सीकृत कर देंगे और ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से, ये देखिए, ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से हमें कार्बोक्सिलिक ग्रुप जो है इसका ग्लूकोनिक अम्ल मिलेगा।
तो हम यहाँ पे छह कार्बन वाले ग्लूकोनिक अम्ल प्राप्त कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं। अब हमको ये बताना है कि यहाँ OH ग्रुप, पाँच OH ग्रुप उपस्थित हैं, जिसकी चर्चा हमने कब की थी? जब हम संरचना को समझ रहे थे। तो पाँच OH ग्रुप उपस्थित है, इसके लिए हम क्या करेंगे, इसका एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ इसकी अभिक्रिया कराएंगे निर्जल जिंक क्लोराइड की उपस्थिति में। जब हम अभिक्रिया कराते हैं तो हमें ग्लूकोज पेंटा एसिटेट मिल रहा है। ये बताता है कि यहाँ पे पाँच OH ग्रुप क्या है, उपस्थित है। अब एक चीज़ ध्यान देने की है, वो ये कि यदि एक कार्बन पे एक से ज़्यादा OH ग्रुप उपस्थित होते हैं तो वो कार्बन क्या हो जाता है, अस्थायी हो जाता है। तो यहाँ ये भी समझ आ गया कि ये जो OH ग्रुप है ये अलग-अलग कार्बन पर उपस्थित है, तभी हमें स्थायी यौगिक जो है ग्लूकोज प्राप्त होता है। तो ग्लूकोज में हमने ये आ, कई सारी अभिक्रियाओं से समझ लिया है कि इसकी संरचना जो है इसके पक्ष में है। हमने ग्लूकोज की संरचना में ये भी जाना था कि ग्लूकोज में जो पाँच OH ग्रुप है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, इसमें से एक जो है वो कैसा था, प्राथमिक अल्कोहल था, बाकी चार जो हैं वो द्वितीयक अल्कोहल है। अब इसके लिए हम क्या करेंगे, या तो आप ग्लूकोज ले लीजिए या फिर ग्लूकोनिक अम्ल, दोनों ही जब नाइट्रिक अम्ल से HNO3 से अभिक्रिया करते हैं तो सैक्रिक अम्ल बनाते हैं। सैक्रिक अम्ल बनने से ये पता चल जाता है कि इसमें एक प्राथमिक हाइड्रोक्सिल ग्रुप है। आइए आगे देखें। आगे के गुणों को समझने के लिए हमने देखा कि ये जितनी भी अभिक्रियाएं हमने समझी थी, ये सारी अभिक्रियाएं ये बताती हैं कि इनमें खुली श्रृंखला है। फिर भी बहुत सारी ऐसी अभिक्रियाएं हैं जो इस बात को बिल्कुल नकार देती हैं कि ग्लूकोज की जो श्रृंखला है वो कैसी है, खुली श्रृंखला है। तो ऐसी कौन सी अभिक्रियाएं हैं? हम सभी को पता है कि एल्डिहाइड शिप अभिकर्मक से जब क्रिया करता है तो कौन सा रंग देगा, गुलाबी रंग। हमने समझा था कि ग्लूकोज में एल्डिहाइड है, तो जब आप ग्लूकोज की अभिक्रिया एल्डिहाइड से कराते हैं तो इसे गुलाबी रंग देना चाहिए था, पर ऐसा नहीं होता।
इस कारण से ये एक नई चीज़ आ जाती है कि इनमें एल्डिहाइड ग्रुप उपस्थित या आप कह सकते हैं मुक्त एल्डिहाइड ग्रुप उपस्थित नहीं है। दूसरा ये ये आ, सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ अभिक्रिया नहीं करते, इनके साथ उत्पाद नहीं देते। नेक्स्ट देखें, ये पेंटा एसीटेट हाइड्रोक्सिल एमीन के साथ भी अभिक्रिया नहीं करते, जिससे ये पता चल जाता है कि इनके पास मुक्त एल्डिहाइड ग्रुप, जिसे हम क्या कहते हैं, CHO group नहीं है। आइए आगे समझें। ग्लूकोज के दो क्रिस्टलीय रूप होते हैं, अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज। जो अल्फा डी ग्लूकोज है इसका मेल्टिंग पॉइंट 419 केल्विन होता है और बीटा डी ग्लूकोज का मेल्टिंग पॉइंट 423 केल्विन होता है। जब हम अल्फा डी ग्लूकोज ले लें या बीटा डी ग्लूकोज ले लें, इनका विलयन बना लेते हैं, इनके विलयन को कुछ समय तक रख देते हैं। रखने से क्या होता है कि ये दोनों धीरे-धीरे एक दूसरे में परिवर्तित होते हैं। मान लो आपने अल्फा डी ग्लूकोज लिया है तो वो किसमें बदल जाएगा, बीटा डी ग्लूकोज में, और बीटा लिया है तो वो अल्फा में बदलता है। तो दोनों क्रियाएँ चलती रहती है। एक समय आता है जब वहाँ पे साम्य हो जाता है, आपके पास अल्फा डी ग्लूकोज भी रहेगा और उसी विलयन में बीटा डी ग्लूकोज भी रहता है। इनकी प्रतिशत मात्रा देखें तो अल्फा डी ग्लूकोज 36% होगा तो बीटा डी ग्लूकोज 64% होता है। इस समय ये परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन प्रदर्शित करते हैं। परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन, आइए इसे थोड़ा और समझें। जो हमारा अल्फा डी ग्लूकोज है इसका विशिष्ट घूर्णन होता है धन 111 डिग्री और बीटा डी ग्लूकोज का विशिष्ट घूर्णन होता है धन 19.2 डिग्री। जब हम इनका विलयन बनाएँगे, मान लो आपने अल्फा डी ग्लूकोज का विलयन बना दिया। अब हमने समझा था कि जैसे ही हम विलयन बना देते हैं अल्फा किसमें बदलने लगेगा, बीटा में। तो अल्फा का विशिष्ट गुणन देखिए कितना है, 111, बीटा का है 19.2। तो इस स्थिति में क्या होगा, जो अल्फा है इसका विशिष्ट गुणन घटते जाएगा।
कहाँ तक आएगा? तो ये आता है बावन दशमलव दो डिग्री तक। हम इसे लिखेंगे धन बावन दशमलव दो डिग्री तक। जब यहाँ पे आता है तो इसे हम क्या कहेंगे? साम्य विशिष्ट घूर्णन, क्योंकि यहाँ मिश्रण कैसा है? साम्य है। अगर आपने बीटा डी ग्लूकोज का विलयन बनाया है तो बीटा डी ग्लूकोज का विशिष्ट घूर्णन होता है धन उन्नीस दशमलव दो। इसका जब हम विलयन बनाएंगे तो बीटा परिवर्तित होते जाता है अल्फा में, तो 19 से वो कहाँ आने लगेगा? धन बावन दशमलव दो में। इस समय इसका मान क्या होता है? बढ़ता रहता है। और साम्य की स्थिति में यहाँ पे बावन दशमलव दो डिग्री मान रहेगा। तो हम ये कह सकते हैं कि, आ, आपके पास यदि कोई, आ, प्रकाशीय घूर्णन वाला यौगिक है, जैसे हम ग्लूकोज की बात कर रहे थे, ऐसे यौगिकों में एक ऐसी स्थिति आ जाती है साम्य के साथ-साथ जिसमें ये एक निश्चित साम्य घूर्णन पर आ जाते हैं, तो इसे ही हम यहाँ कहेंगे परिवर्ती विशिष्ट घूर्णन। आइए ग्लूकोज को और अच्छे से समझने के लिए हम कुछ संकेतन की ओर ध्यान दें। डी और एल संकेतन। डी और एल जो है वो विशेष त्रिविम समावयवी को बताते हैं। इसके लिए हम एक स्टैंडर्ड लेते हैं। स्टैंडर्ड के लिए हमारे लिए सबसे अच्छा होगा कि हम ले ग्लिसरल्डिहाइड। इसमें एक असममित कार्बन है। असममित कार्बन ऐसे कार्बन होते हैं जिनमें जो कार्बन की चारों संयोजकताएं हैं इनमें अलग-अलग समूह उपस्थित होते हैं। इसकी तुलना हम ग्लिसरल्डिहाइड की तुलना हम ग्लूकोज से करते हैं। ग्लूकोज की संरचना में देखिए कि जो पांचवें नंबर का कार्बन है, यानी नीचे से जो कार्बन ले रहे हैं, ये असममित कार्बन है। इस असममित कार्बन में यदि OH ग्रुप जो है ये दाईं तरफ होता है तो इसे हम D कहते हैं, और यही OH ग्रुप यदि बाईं तरफ होता है तो इसे हम L कहते हैं।